हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel target entrance exam यानी कि टी डबल ई पर। आइए सभी हमारे साथ जुड़ जाइए और क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए ताकि जिस तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा है उन तक भी क्लास को पहुंचाया जा सके। तो सभी लोग हमारे साथ प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे, जैसे कि हम रोज़ ही करते हैं, वैसे ही आज हम अपनी क्लास को आगे बढ़ाएंगे। तो चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन हो जाएगा। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो फिफ्टीन में हमसे बोला गया है, बुद्धिमत्ता के सम, समकालीन सिद्धांतों जैसे कि हावर्ड गार्डनर द्वारा दिए गए सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। मतलब नेगेटिव देखना है, कौन सा कथन क्या है, सही नहीं है, ये पूछा है। तो पहला ऑप्शन हमारा दिया गया है हमसे, बुद्धिमत्ता को मानकीकृत परीक्षाओं के द्वारा सटीक रूप से बत, बतलाया जा सकता है। दूसरा ऑप्शन हमारा दिया है, बुद्धि के अंतर्गत कई स्वतंत्र बुद्धियाँ आती हैं। तीसरा ऑप्शन हमारा दिया है, बुद्धि आनुवंशिक व पर्यावरण कारकों के जटिल परस्पर क्रियाओं का परिणाम है। और चौथा ऑप्शन है हमारा, प्रेरक परिवेश प्रदान करके बुद्धिमत्ता को बढ़ाया बढ़ावा दिया जा सकता है। बिल्कुल सही बात है। तो पहला वाला जो वो हमसे बोला गया है कि बुद्धिमत्ता को मानकीकृत परीक्षाओं के द्वारा सटीक रूप से बतलाया जा सकता है, मानकीकृत परीक्षाओं के द्वारा नहीं, बिल्कुल ये गलत हो जाएगा। हमने बोला था कि मानकीकृत क्या होगा, कुछ भी मानकीकृत नहीं होना चाहिए, मतलब सभी के लिए मानकीकृत पाठ्यक्रम, मानकीकृत परीक्षाएं, मानकीकृत को, कोई भी प्रक्रिया मानकीकृत नहीं कर सकते, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा और नेगेटिव ही हमसे पूछा है, इसीलिए यही वाला हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी तीनों ऑप्शन नीचे के सही कहे गए हैं कि क्या बुद्धिमत्ता के अंतर्गत कई स्वतंत्र बुद्धि आती हैं, बिल्कुल सही बात है। फिर अनुवा अगला है बुद्धि जो है आनुवंशिक और पर्यावरण का जटिल परस्पर क्रिया है, ये भी बिल्कुल सही बात है, ये हम पिछले मतलब क्वेश्चंस में भी कर चुके हैं। और चौथा ऑप्शन भी हमसे बिल्कुल सही कहा गया है, लेकिन हमारा फर्स्ट ऑप्शन गलत है, तो गलत ही हमसे पूछा, इसीलिए हमारा फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारा। सिक्सटीन में हमसे पूछा गया है, हाशिए पर रहने वाले समुदायों से पहले पहली बार स्कूल में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों को शिक्षका शिक्षिका कैसे मदद कर सकती है। मतलब जो लोग हाशिए पर रहते हैं वो पहली बार जब स्कूल आएंगे तो उनके लिए कैसे शिक्षिका मदद कर सकती है। पहला हो जाएगा उसको उसको स्कूल के बाद निजी ट्यूशन रखने को कहकर किसी को भी स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं दे सकते हम, ठीक है? कोई भी विद्यार्थी है उसको कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं दिया जाएगा, ठीक है? तो ये तो स्पेशल ट्रीटमेंट हो गया, मतलब निजी ट्यूशन, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा हमारा। दूसरा हमसे बोला गया है कि उपयुक्त पाठ देकर कक्षा में उनकी भागीदारी को बढ़ावा देकर, बिल्कुल सही बात है कि उनको क्या करेंगे, उनको सहायता देंगे सीखने में, उनको क्या करेंगे, सहायता देंगे और उनकी भागीदारी को कक्षा में बढ़ाएंगे कि वो अपने तरीके से सीखें या फिर अपने आप को अनुकूल करें, अपने आप को ढालें, मतलब उस, उस माहौल के अपेक्षा क्या करें, उसको ढालें, ठीक है, या फिर खुद ढलें, मतलब शिक्षक को ढलना पड़ेगा स्टूडेंट के अनुसार। तो क्या हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या करेंगे, उनको पाठ देंगे, मतलब उनको सहायता देंगे और उनका, उनके अनुकूल क्या करेंगे, शिक्षा व्यवस्था को चलाएंगे। अगला है हमारा, उन्हें बहुत से जटिल कार्य पत्रक गृह कार्य में देंगे, ये गलत हो जाएगा। चौथा है हमारा, उनमें असफलता का भय पैदा करके जिससे वह स्वयं मेहनत करें। अगर असफलता का भय पैदा करेंगे तो वो मेहनत ही कहाँ से करेंगे, वो तो यही सोचते रह जाएंगे कि हम असफल हो जाएंगे, हम असफल हो जाएंगे, नहीं कर सकते। तो ऑप्शन हमारा सेकंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या होगा, उनको हेल्प करेंगे, मतलब उनके सीखने में क्या करेंगे, हेल्प करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा question number sixteen, sorry seventeen, seventeen में हमसे पूछा गया है, सेवनटीन में हमसे पूछा गया है समावेशी शिक्षा का उद्देश्य क्या है। ऑप्शन एक हो जाएगा हमारा विशिष्ट आवश्यकताओं वाले विद्यार्थियों का वियोजन, सेकंड हो जाएगा हमारा विशिष्ट आवश्यकता वाले विद्यार्थियों के लिए विशिष्ट शिक्षा, थर्ड हो जाएगा हमारा विशिष्ट आवश्यकताओं वाले विद्यार्थियों को बिना विशिष्ट ज़रूरत वाले विद्यार्थियों के स्तर पर लाना, फोर्थ हो जाएगा यह सुनिश्चित करना कि सभी विद्यार्थियों को सामान्य स्कूल शिक्षा में शिक्षा पाने का हक है। बिल्कुल सही है कि चाहे कोई भी प्रकार का विद्यार्थी हो, चाहे वो विशिष्ट विद्यार्थी हो, चाहे वो सामान्य विद्यार्थी हो, किसी भी प्रकार का विद्यार्थी हो, क्या करना चाहिए, समावेशी शिक्षा क्या बोलती है कि उसको एक ही जगह सही जगह शिक्षा प्रदान करने का अधिकार है, ठीक है, विद्यालय में शिक्षा पाने का अधिकार है। तो यही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा कि किसी भी प्रकार का विद्यार्थी हो उसे क्या किया जाएगा, एक ही जगह पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, यही होती है हमारी समावेशी शिक्षा। मतलब कुछ ऐसे बच्चे जो आ, सक्षम हो, कुछ ऐसे बच्चे जो अक्षम हो, उनको एक साथ पढ़ाना क्या क्या होता है, समावेशी शिक्षा कहलाती है। तो क्या हो जाएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, एटीन में हमसे पूछा गया है समावेशी शिक्षा क्या मांग करती है। ऑप्शन एक हो जाएगा हमारा व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पहचानते हुए पाठ्यक्रम में लचीलापन, दूसरा हो जाएगा हमारा व्यक्ति विद्यार्थियों की क्षमताओं के आधार पर पृथक्करण, तीसरा हो जाएगा सभी विद्यार्थियों के लिए मानक पाठ्यचर्या, चौथा हो जाएगा विशिष्ट जरूरतों वाले विद्यार्थियों के लिए केवल व्यावसायिक शिक्षा का प्रबंधन। तो समावेशी जो शिक्षा है वो क्या मांग करती है, तो पहला ही हमारा ऑप्शन गलत हो जाए, वो मतलब सही हो जाएगा। क्या बोला गया है हमसे, व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पहचानते हुए पाठ्यचर्या में लचीलापन।
कि मतलब विद्यार्थी के अनुसार पाठ्यक्रम को लचीला बनाना चाहिए, मतलब वो उसके अनुकूल उसको हमेशा मतलब आसानी से सीख सके। ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि शिक्षा जो है किस तरीके से होनी चाहिए, विद्यार्थी के अनुसार होना चाहिए। ठीक है, किस तरीके से होना चाहिए, विद्यार्थी के अनुसार होना चाहिए। तो ऑप्शन हमारा ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मतलब फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन में हमसे पूछा गया है पठन वैकल्य वाले विद्यार्थियों की पहचान किन अभिलक्षणों द्वारा की जा सकती है। ऑप्शन एक हो जाएगा शब्दों की पहचान, विसंकेतन और वर्तनी में संघर्ष। दूसरा हो जाएगा ध्यान ना केंद्र कर पाना, अतिसक्रियशीलता, आवेगशीलता। तीसरा हो जाएगा मौलिकता, प्रवाह, लचीलापन। चौथा हो जाएगा हमारा मांसपेशियों के संचालन, गति, समन्वयन में कठिनाई। तो कौन सा हो जाएगा हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा कि शब्दों की पहचान और वर्तनी में संघर्ष, मतलब वह शब्दों की पहचान करने में और वर्तनी बोलने में संघर्ष महसूस करेगा। वह ये लक्षण क्या होंगे, किसके होंगे, पठन वैकल्य के होंगे। ठीक है, और ध्यान अवधान कौन सा था, वो तो वो किसका था ध्यान अवधान, जब वो नहीं मतलब एक ही जगह पर नहीं बैठ पाता था, तो ये किसका लक्षण था हमारा। तो क्या हो जाएगा हमारा, अगर विद्यार्थी जो है बार बार इधर उधर ध्यान केंद्रित करता है, एक एक जगह नहीं लगा पाता है या फिर नहीं बैठ पाता है, खो देता है अपनी सारी चीज़ें, तो वो किसका था, ध्यान अवधान विकार का। ठीक है, तो पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। जब उसको पठन वैकल्य होगा तो वो क्या है, वर्तनी में संघर्ष उत्पन्न करेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी में हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन से अभिलक्षण एक प्रतिभाशाली विद्यार्थी की पहचान नहीं है। पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा निरंतर प्रवीणता, अभिमुखीकरण व्यवहार। दूसरा हो जाएगा समकक्षियों की तुलना में उच्चतर सामाजिक कौशल व परिपक्वता। तीसरा हो जाएगा स्वतंत्र रूप से समस्या समाधान। चौथा हो जाएगा बौद्धिक जिज्ञासा। ये पूछा गया हमसे अभिलक्षण नहीं है, प्रतिभाशाली विद्यार्थी के अभिलक्षण नहीं है, तो कौन सा हो जाएगा हमारा दूसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। किसी भी विद्यार्थी की क्या है तुलना नहीं कर सकते, ये हमने पहले ही बताया था। तो क्या बोला गया है इसमें, समकक्षियों की तुलना में उच्चतर सामाजिक कौशल व परिपक्व। कोई ज़रूरी नहीं हो सकता कि मतलब जो प्रतिभाशाली है वही उच्चतर कुशलता रखता हो, उच्चतर सामाजिक कौशल रखता हो और परिपक्व है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो ऑप्शन हमारा सेकंड बिल्कुल सही हो जाएगा, मतलब गलत हमसे पूछा तो यही हमारा गलत हो जाएगा, इसीलिए यही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ बढ़ते हैं। ट्वेंटी वन है हमारा, ट्वेंटी वन में हमसे पूछा गया है पौधों पर चर्चा करते हुए एक शिक्षक ने पाया कि कई बच्चे, कई बच्चों को इस संकल्पना के संबंध में भ्रांतियां हैं। इस संदर्भ में शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हमारा विद्यार्थी को उनकी भ्रांतियों की पहचान करने में मदद करनी चाहिए और समझ का दोबारा निर्माण करना चाहिए। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा ऐसी भ्रांतियां पालने के लिए विद्यार्थियों को सज़ा देनी चाहिए इस और इस समय इस विषय को छोड़ देना चाहिए।
अगला ऑप्शन हमारा हो जाएगा स्पष्ट रूप से भ्रांतियों की ओर संकेत करना चाहिए और याद करने के लिए सही जानकारी देनी चाहिए। चौथा ऑप्शन हो जाएगा विद्यार्थियों को बौद्धिक रूप से तुच्छ नामीकरण करना चाहिए, उन्हें विशिष्ट शिक्षा के लिए अनुमोदित करना चाहिए। तो भ्रांतियों को लेकर क्या करना चाहिए? सबसे पहला ही ऑप्शन हमारा सही बोला गया है कि विद्यार्थियों को उनकी भ्रांतियों की पहचान करने में मदद करनी चाहिए। बिल्कुल सही बात है कि जो भी भ्रांतियाँ हैं, जो भी उस उनको कन्फ्यूज़न है, उनको दूर करने के लिए क्या करना चाहिए, उनको पहचान करने में उनकी विद्यार्थियों की मदद करनी चाहिए शिक्षक को, ताकि शिक्ष जो विद्यार्थी हैं वो अपनी समस्या का हल ढूंढ सकें। और अगर नहीं समझ आ रहा है तो उन्हें अपने आप समझाना चाहिए। मतलब शिक्षक क्या करेगा, पहले तो उनकी मदद करेगा, नहीं समझ आ रहा है तो उन्हें समझाएगा, उनकी भ्रांतियों को दूर करेगा। दूसरे में बोला गया है कि भ्रांतियाँ पालने के लिए सज़ा देनी चाहिए। अगर वो कंफ्यूज, अगर उनका उनको कन्फ्यूज़न हो रहा है तो उन्हें सज़ा देनी चाहिए। बिल्कुल गलत बात है कि कन्फ्यूज़न तो होता ही होता है यार, किसी भी चीज़ में कन्फ्यूज़न तो होगा ही, तो उस चीज़ को सॉल्व करने के लिए हम उसको सज़ा नहीं दे सकते, बच्चों को सज़ा नहीं दे सकते। तो ऑप्शन हमारा पहला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ए, एक ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, कथन और कारण वाला क्वेश्चन है। कथन में हमसे पूछा गया है, अधिगम में समालोचनात्मक चिंतन के विकास के लिए एक अध्यापक कक्षा में कई समाचार पत्र लेकर आती है, जिन सभी में एक विशेष खबर का उल्लेख है और अधिगमकर्ताओं को समूह में चर्चा करने को कहती है। ठीक है, कोई समाचार पत्र लेकर आती है और जिसमें क्या है, विशेष प्रकार की खबरों का उल्लेख है और उनको अधिगमकर्ताओं को मतलब सीखने वाले वाले बच्चों को चर्चा करने के लिए कहती है। तर्क में बोला गया है, माध्यमिक स्तर पर पाठ्य पुस्तकें ही ज्ञान का एकमात्र माध्यम हो सकती हैं। बिल्कुल गलत बात कही गई है, मतलब आर जो है बिल्कुल गलत कहा गया है कि माध्यमिक स्तर पर क्या होना चाहिए, केवल बुक्स ही हैं जो पढ़ने का माध्यम है, बाकी और कुछ नहीं दिया जाना चाहिए। तो पहले ही हमने देख लिया कि आर गलत है, तो इसलिए हमारा पहले ही हमने चेक कर लिया, हमें और ऑप्शन देखने की ज़रूरत ही नहीं है। तो क्या हो जाएगा, हमारा थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ए सही है हमारा और आर क्या हो जाएगा, हमारा गलत हो जाएगा, तो थर्ड ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है हमारा। ट्वेंटी थ्री में हमसे पूछा गया है, एक सेकेंड, ट्वेंटी थ्री में हमसे बोला गया है माध्यमिक स्कूल के शिक्षक को क्या करना चाहिए। ऑप्शन ए एक हो जाएगा हमारा, विद्यार्थियों की त्रुटियों उसे बतानी चाहिए उसकी असफलता बताने के लिए। मतलब विद्यार्थियों की त्रुटियाँ इसलिए बतानी चाहिए कि वो कितना असफल है। दूसरा ऑप्शन है हमारा, विद्यार्थियों की त्रुटियाँ पूरी कक्षा को बतानी चाहिए, उसे अपमानित करना चाहिए। अच्छा, अगर हम विद्यार्थियों की त्रुटियाँ सबके सामने बताएँगे फिर उसे अपमानित करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा सीख पाएगा, बिल्कुल गलत है। इससे तो क्या होगा, वो शर्मिंदगी महसूस करेगा और दोबारा वो कुछ करने के लिए प्रोत्साहित भी नहीं होगा, जबकि हतोत्साहित होगा। अगला हो जाएगा हमारा, विद्यार्थियों को अवसर उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि वे अपनी त्रुटियाँ पहचान कर उन पर काम कर सकें। बिल्कुल सही बात है कि उनको क्या करना चाहिए, उन्हें सॉल्व करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए कि तुमने ये गलती इस बार की है और ये ऐसे हुई है तो इसको कैसे सुधार सकते हैं, ये चीज़ उनके अंदर लानी चाहिए। तो यही ऑप्शन हमारा थर्ड हो जाएगा। एक शिक्षक क्या करेगा, उनको उनको प्रोत्साहित करेगा, उनको सॉल्व करने करने में, उनकी भ्रांतियाँ अलग करने में, मतलब उनकी भ्रांतियाँ जो है वो कम करने में, या फिर उनने जो त्रुटि की है उसको सही करने में, ठीक है। और अगला है हमारा फोर्थ, फिर भी देख लेते हैं हम कि विद्यार्थियों को शर्मिंदा करना चाहिए ताकि भविष्य में कोई त्रुटियाँ ना करें। मतलब हम किसी को अपमानित कर देंगे तो इससे क्या होगा, वो कोई त्रुटियाँ नहीं करेगा। बिल्कुल गलत बात है कि अगर एक शिक्षक किसी विद्यार्थी को अपमानित कर देता है तो वो तो वो क्या त्रुटियाँ नहीं करेगा, ऐसा थोड़ी होता है। तो यही ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन हमारा सही है, तो यही वाला हमारा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है हमारा। ट्वेंटी फोर में हमसे पूछा गया है, क्या प्रतिस्पर्धा के अधिगम को बढ़ान बढ़ावा देने के लिए अभिप्रेरणा के रूप में प्रयोग करना चाहिए? पहला ऑप्शन हो जाएगा हाँ, इससे समकक्षियों से प्रदर्शन की तुलना में मदद मिलती है। तुलना, फिर तुलना आ गया तो ये भी नेगेटिव हो जाएगा। दूसरा हो जाएगा नहीं, इससे कक्षा में नकारात्मक लोकाचार लोकाचार को बढ़ावा मिलता है, क्षमता के आधार पर अनावश्यक सामाजिक तुलना का कारण है। और थर्ड हो जाएगा हमारा हाँ, इससे विद्यार्थियों को दूसरे से बेहतर करने में बढ़ावा मिलता है, दूसरे से बेहतर करने में बढ़ावा मिलता है, इसमें भी तुलना की बात की गई है। चौथा हो जाएगा नहीं, प्रतिस्पर्धा का प्रयोग केवल विशिष्ट आवश्यकताओं के लिए के विद्यार्थियों के लिए करना चाहिए, विशिष्ट आवश्यकता वाले विद्यार्थियों के लिए करना चाहिए है, ये भी गलत हो जाएगा। मतलब सभी ही नेगेटिव बातें की गई हैं। सेकंड में हमारा पूछा बिल्कुल सही हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन क्या बोला गया है, नहीं, मतलब अभिप्रेरणा के रूप में प्रयोग करना चाहिए, प्रतिस्पर्धा को अधिगम में अभिप्रेरणा के रूप में प्रयोग करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्या है सक, क्या है कक्षा में जो विद्यार्थी होते हैं उनको क्या होता है, नकारात्मक बढ़ावा मिलता है, इसलिए क्या करना चाहिए, नहीं प्रयोग करना चाहिए, यानी कि ऑप्शन हमारा सेकंड बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा question number twenty five. Twenty five में हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसमें अधिसंज्ञानात्मक क्षमताओं की आवश्यकता पड़ती है? पहला हो जाएगा हमारा प्रयोग के चरणों का विवरण, दूसरा हो जाएगा समस्या समाधान की अपनी रणनीतियों पर चिंतन, तीसरा हो जाएगा गणितीय संक्रिया की नियत प्रणाली व दोहराव, चौथा हो जाएगा पाठ्यपुस्तक में दी गई विभिन्न घटनाओं की परिभाषाओं का स्मरण। तो क्या हो जाएगा हमारा सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? समस्या समाधान की अपनी रणनीतियों पर चिंतन, मतलब चिंतन और विचार करना ही क्या होता है? अधिसंज्ञान होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स में हमसे पूछा गया है, एक शिक्षिका विद्यार्थी की समस्या समाधान की क्षमताओं को कैसे बढ़ावा दे सकती है? पहला हो जाएगा पूछताछ को हतोत्साहित करके, पूछताछ को हतोत्स मतलब हतोत्साहित ना करके जबकि प्रोत्साहित करके, तो ये ऑप्शन गलत हो गया हमारा। दूसरा हो जाएगा हमारा अनुपूरकों को प्रयोग निषेध करके, अनुरूपकों का प्रयोग निषेध नहीं प्रयोग करने के लिए कहना चाहिए, तो ये भी नेगेटिव हो गया। तीसरा है हमारा चुनौतियों से बचने के लिए सारे हल उपलब्ध करवाकर, सारे हल खुद खुद ही उपलब्ध करा देंगे तो वो खुद कैसे समस्या सॉल्व करेंगे, तो ये भी गलत हो जाएगा। चौथा हो जाएगा हमारा फिर चौथा ही ऑप्शन बचा है तो यही हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्या बोला गया? विद्यार्थी को समस्या समाधान के तरीके स्पष्टीकरण को प्रोत्साहित कर कर, मतलब उसको तरीके बताने चाहिए कि किस तरीके से तुम कर सकते हो, लेकिन उसको करने के लिए खुद ही प्रोत्साहित करना चाहिए, तो यानी कि फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। Twenty seven में हमसे पूछा गया है एक सामाजिक रचनात्मक कक्षा है। पहला हो जाएगा हमारा बच्चे निष्क्रिय रूप से सुनते हैं और एक शिक्षिका पढ़ाती रहती है। ठीक है, बच्चे सुनते रहेंगे चाहे समझ आए चाहे ना आए, या एक शिक्षिका बोलती रहेगी, ये गलत हो जाएगा। संसाधन केवल दिखावे के लिए होते हैं, ये भी गलत हो जाएगा, केवल दिखावे के लिए नहीं प्रयोग करने भी चाहिए। तो तीसरा हो जाएगा हमारा बैठने की व्यवस्था क्रियाकलाप के अनुसार बदलाव, यही सही हो जाएगा। रचनात्मक कक्षा में क्या होना चाहिए, बैठने की व्यवस्था जो होनी चाहिए वो क्रियाकलाप के अनुसार बदलती रहनी चाहिए, मतलब जिस तरीके की क्रियाएँ की जा रही हैं उस तरीके के बच्चों को उसी तरीके से बच्चों को बैठाना चाहिए ताकि उन्हें हर चीज़ स्पष्ट रूप से समझ आ सके। चौथा हो जाएगा हमारा आकलन को अधिगम के परे अलग गतिविधियों के रूप में क्रिया किया जाना चाहिए, मतलब आकलन जो किया जाना चाहिए अधिगम से अलग होकर किया जाना चाहिए, जबकि आकलन क्या होता है, आकलन होता है अधिगम के लिए आकलन, मतलब सीखने के लिए आकलन के लिए आकलन, और ये बोल रहे हैं सीखने का आकलन करना चाहिए, तो हमारा जो ऑप्शन फोर्थ है वो भी गलत हो जाएगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन बिल्कुल हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है हमारा।
ट्वेंटी एट में हमसे पूछा गया है, ट्वेंटी एट में हमसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन से कारक सार्थक अधिगम तथा विद्यार्थियों के चुनौतीपूर्ण कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। ऑप्शन एक हो जाएगा शिक्षकों का विद्यार्थियों की क्षमताओं के बारे में सकारात्मक विश्वास। दूसरा हो जाएगा बेहद प्रतिस्पर्धात्मक कक्षा संस्कृति जिसमें व्यक्तिगत उपलब्धियों पर बल हो। तीसरा हो जाएगा ऐसे वातावरण जिसमें प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए डर व शर्मिंदगी पर बल दिया जाए। चौथा हो जाएगा चौथा हो जाएगा हमारा समस्या समाधान के हर चरण में भौतिक इनाम दें। पहला हमारा सही हो जाएगा क्योंकि शिक्षकों का विद्यार्थियों की क्षमताओं के बारे में सकारात्मक विश्वास कि जो शिक्षक है हमारा वो हमें सही चीज़ बताएगा। अगर बच्चे पहले से ही धारणा बना के चलेंगे कि ये शिक्षक को कुछ आता ही नहीं है, ये नहीं बता पाएँगे, तो वो कभी भी नहीं सीख पाएँगे। इसलिए शिक्षक के बारे में क्या होना चाहिए, सकारात्मक धारणा होनी चाहिए। ऐसे ही क्या होता है, डॉक्टर के पास जाते हैं, हमें बिलीव ही तो होता है, बिलीव बहुत बड़ी चीज़ होती है कि हमें बिलीव होता है ये डॉक्टर जो होता है हमें सही दवाई देगा, इसलिए तो हम उसके पास जाते हैं। तो वही बिलीव क्या होना चाहिए, शिक्षक के ऊपर होना चाहिए। और कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए कि ये जो ज्ञान हमें देगा वो सही ही देगा। और शिक्षक को भी अपने अपना जो कर्तव्य है ईमानदारी से करना चाहिए। इसलिए ऑप्शन हमारा ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। Twenty nine में हमसे पूछा गया है कौन सा संवेग विद्यार्थियों को अधिगम में हतोत्साहित करेगा। तो पहला हो जाएगा गर्व, गर्व हतोत्साहित नहीं प्रोत्साहित करेगा, आनंद भी प्रोत्साहित करेगा, उम्मीद भी प्रोत्साहित करेगा, और बोरियत, बोरियत क्या है, हतोत्साहित करेगा। कोई बच्चा बोर हो रहा है तो वो सीख पाएगा? बिल्कुल नहीं सीख पाएगा। तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये क्या करेगा, अधिगम को हतोत्साहित करेगा। अधिगम मतलब सीखना, तो सीखने को क्या करेगा, हतोत्साहित करेगा, मतलब सीखने में बाधा उत्पन्न करेगा। तो फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यानी कि आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा। थर्टी में हमसे पूछा गया है यदि छात्र अप, आपके शिक्षक में रुचि नहीं ले रहे हैं तो आप क्या करेंगे। तो पहला हो जाएगा उन्हें अनदेखा करेंगे और पढ़ाना जारी रखेंगे, मतलब रुचि ले या ना ले शिक्षक पढ़ाना जारी रखेगा, ये गलत हो जाएगा ना। शिक्षक को देखना पड़ता है कि बच्चे अगर इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं तो उनको अलग तरीके से समझाएँ। दूसरा हो जाएगा हमारा कक्षा छोड़ देंगे, उनके माता पिता को शिकायत करेंगे। उनके माता पिता को शिकायत करने से क्या वो इंटरेस्ट लेना लग जाएँगे, तो ये भी गलत हो जाएगा। तीसरा हो जाएगा उन्हें ध्यान ना देने के लिए दंडित करेंगे, मतलब उनको मारपीट करेंगे। मारपीट तो नहीं ही करनी है, हमने बोला जो भी नेगेटिव होंगे उनको हम काट देंगे, फिर हमारा एक ही ऑप्शन रह जाता है पॉजिटिव वाला, यानी कि हमारा फोर्थ ऑप्शन रह गया। फोर्थ में बोला गया अपनी शिक्षण विधियों पर चिंतन करेंगे और वैकल्पिक विधि का प्रयोग करेंगे। बिल्कुल सही बात है, मैंने ऊपर बोला आपको कि जो शिक्षण होगा जिस जिस तरीके से हम पढ़ा रहे हैं उसको चेंज करेंगे। हो सकता है कि हमारे पढ़ाने के तरीके में बच्चे इंटरेस्ट ना ले पा रहे हों, इसलिए हम क्या करेंगे, अपनी विधियों को चेंज करेंगे, अपने तरीके को चेंज करेंगे ताकि बच्चे इंटरेस्ट लें। ठीक है, तो यानी कि फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए आज की क्लास को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। कल फिर मिलेंगे शाम पाँच बजे ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। आप लोग हमारे साथ जुड़ते रहिए, क्लास को सपोर्ट करते रहिए और अपनी प्रैक्टिस को बरकरार रखिए। Thanks for watching, bye bye.